हेलो एवरीवन, आज का जो आपका चैप्टर स्टार्ट हो रहा है वो पार्लियामेंट के बारे में। देखिए, पार्लियामेंट के बारे में जिस तरह से मैंने आपको बताया था, ठीक है, उससे पहले हम ये जानते हैं कि पार्लियामेंट का चैप्टर आपका जो स्टार्ट होगा उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं। देखिए, सबसे पहला मैंने आपको बताया था कि ऑर्गन्स के बारे में अगर हम बात करें, ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट के बारे में, ठीक है, तो उसमें आता है आपका एग्जीक्यूटिव, ठीक है, एंड लेजिस्लेटिव ऑर्गन, या फिर आप बॉडीज ऑफ गवर्नमेंट भी कह दीजिए, और थर्ड आता है आपका जुडिशरी, ठीक है। तो जो आपका पार्लियामेंट है ये लेजिस्लेटिव ऑर्गन है गवर्नमेंट का, ठीक है। Parliament is the legislative organ of the government, ठीक है। अब पार्लियामेंट में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, देखिए पार्लियामेंट कंसिस्ट थ्री पार्ट्स। सबसे फर्स्ट है आपका प्रेसिडेंट, देन आपका काउंसिल ऑफ स्टेट्स जिसको हम राज्यसभा बोलते हैं, and the third one is house of people जिसको हम बोलते हैं लोकसभा। तो आपका क्या कहता है, सबसे पहले आपका आता है पार्लियामेंट जो है आपका, पार्लियामेंट कंसिस्ट थ्री पार्ट्स, ठीक है। द फर्स्ट वन इज आपका president, president and the second one is आपका राज्यसभा जिसको आप कहते हैं council of states, council of states जो कि अब राज्यसभा है, and the third one is Lok Sabha, Lok Sabha जिसको हम कहते हैं आपका house of people, house of people, ठीक है। ये आपको पता होना ज़रूरी है। अगर आप पार्लियामेंट के बारे में किसी को भी पढ़ा रहे हैं या किसी से भी बात कर रहे हैं पार्लियामेंट की, तो सबसे पहला तो ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए कि ऑर्गन्स जो है गवर्नमेंट के वो कौन-कौन से हैं और पार्लियामेंट उनका कौन सा जो है एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेटिव है या जुडिशियल ऑर्गन है, कौन सा ऑर्गन है। देखिए, किसी भी चैप्टर को पढ़ने से पहले आपको उसका थोड़ा सा फैक्ट या कंसेप्ट पता होना चाहिए इससे रिलेटेड, ठीक है। अब अगर मैंने आपको सीधे ही पढ़ा दिया पार्लियामेंट के बारे में, जब भी हमने प्रेसिडेंट भी पढ़ा, पहले ही हम प्रेसिडेंट इसलिए पढ़ चुके क्योंकि पार्लियामेंट में ये आएगा, ठीक है। इसके बाद आपने चेयरमैन भी पढ़ा, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट आपने पढ़ा, ठीक है, vice president and chairman of Rajya Sabha both are same, ठीक है, दोनों ही सेम चीज़ है, ठीक है। इस वजह से हमने सबसे पहले ये सब चीज़ें पढ़ी थी आपके डिफरेंस में, ताकि आपको यहाँ पर जो है प्रॉब्लम ना हो। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया there are the, uh, three organs of the government. The first one is the executive organ and second one is legislative organ. Legislative organ is basically associated with the policies and आपके जितने भी लॉज आ रहे हैं, जितने भी आपके एक्ट्स आ रहे हैं, ठीक है, जो भी आपका पॉलिसीज बनानी है किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो उस पर काम कर, वो काम किसका है, लेजिस्लेटिव का, ठीक है। And the third is judicial, आपका जुडिशियल आप जानते हैं supreme court, high court, subordinate courts, ये सब, ठीक है।
अब देखिए पार्लियामेंट मैंने आपको बताया, पार्लियामेंट कंसिस्ट करता है तीन चीज़ें, ठीक है, जिसमें आते हैं सबसे पहले प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट के बारे में आप जानते ही होंगे, अभी आपका रिसेंटली जो है इलेक्शंस हुए हैं जिसमें आपकी फिफ्टींथ प्रेसिडेंट जो है, ठीक है, फर्स्ट ट्राइबल वुमेन जो बनी है, ठीक है, प्रेसिडेंट, वो कौन बनी है, द्रौपदी मुर्मू, ठीक है। अब इससे बारे में भी अगर मैं आपको बढ़ाऊँ, बताऊँ तो ये आपका ज़्यादा लंबा टॉपिक छिड़ जाएगा, बट फिर भी आपको इतना पता होना चाहिए। देखिए द्रौपदी मुर्मू जो फर्स्ट ट्राइबल वुमेन जो प्रेसिडेंट बनी है, ठीक है, फर्स्ट ट्राइबल वुमेन है ये, ट्राइबल वुमेन, ठीक है, जो आपकी प्रेसिडेंट बनी है। अब आपसे पूछा जा सकता है या आपको पता भी होना चाहिए कि कौन सी ट्राइब से, ठीक है, किस ट्राइब से ये जो है बिलोंग करती हैं, तो उसका नाम है उस ट्राइब का संथल, ठीक है, सेंटल एंड उसको संथल भी बोलते हैं और, ठीक है, संथल ट्राइब, संथल ट्राइब, ठीक है, संथल ट्राइब। अब संथल ट्राइब क्या है, देखिए आपकी संथल ट्राइब जो है, अगर मैं पॉपुलेशन के बारे में बात करूं तो ये, ये जो ट्राइब है संथल ट्राइब, ठीक है, पॉपुलेशन के बारे में बात करूं तो लार्जेस्ट ट्राइब है झारखंड में और आपके तमिल, झारखंड एंड आपके वेस्ट बंगाल में, ठीक है। और अगर अदर स्टेट्स की भी बात करूं तो ये जो ट्राइब है, this tribe are also found in Assam, ठीक है, और आपका हो गया बिहार एंड उड़ीसा में भी ये ट्राइब आपकी पाई जाती है, ये वाली जो ट्राइब है संथल ट्राइब, ठीक है, लार्जेस्ट ट्राइब है झारखंड एंड वेस्ट बंगाल की, ठीक है। और आपको पता है द्रौपदी मुर्मू जो है आपकी फिफ्टींथ प्रेसिडेंट है, फिफ्टींथ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। एंड इनकी ट्राइब कौन सी है, तो ये संथल ट्राइब है। क्वेश्चन में आपके यूपीएससी या स्टेट पीसीएस में आ सकता है, जैसे मैच द फॉलोइंग में आता है कि इस ट्राइब को इससे मैच करिए, ठीक है, जैसे भील ट्राइब हो गया, ठीक है, संथल ट्राइब हो गया, ठीक है, ये सब। तो संथल ट्राइब आपके झारखंड और वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा पाई जाती है इन टर्म्स ऑफ अगर हम पॉपुलेशन के बारे में बात करें। और अगर हम ट्राइब के बारे में बात करें और ये किस किस जगह पाई जाती है वाली ट्राइब, तो ये ट्राइब आपकी उड़ीसा, ठीक है, ये आपकी ट्राइब असम एंड आपके क्या कहते हैं बिहार में भी ये ट्राइब पाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ तक ये तो आपका प्रेसिडेंट का हुआ, उसके बाद इसमें आता है आपका लोकसभा एंड राज्यसभा। अब देखिए, अब हम बात करते हैं प्रेसिडेंट के बारे में। इसमें प्रेसिडेंट का चैप्टर मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। देखिए प्रेसिडेंट के बारे में इसमें ये बोला गया है कि प्रेसिडेंट जो है, प्रेसिडेंट मेंबर नहीं होता either house of, president is not a member of either house of parliament and does not sit, ठीक है, during the meeting of the parliament, but he is an integral part of the parliament, ठीक है, लेकिन ये इंटीग्रल पार्ट है पार्लियामेंट का, वाई, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए क्यों, ठीक है, because No bill become an act without the assent of the president, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। इसमें देखिए छोटी सी बात ये है कि प्रेसिडेंट जो है हमारे, इसमें ये बोल रहे हैं कि प्रेसिडेंट जो है आपके किसी भी हाउस के, आइदर हाउस ऑफ पार्लियामेंट के मेंबर नहीं होते, लेकिन वो तब भी, और ना ही वो किसी मीटिंग में बैठते, बट तब भी वो जो है इंटीग्रल पार्ट है आपके पार्लियामेंट के। ऐसा क्यों है? क्योंकि कोई भी अगर जो बिल है वो तब तक एक्ट नहीं बनेगा या लॉ नहीं बनेगा जब तक उस पर प्रेसिडेंट की एसेंट नहीं आ जाती। जब तक प्रेसिडेंट की एसेंट उसको नहीं मिल जाती उस बिल को, तब तक वो एक्ट नहीं बन सकता। That is why he is an integral part of the parliament. ठीक है, no bill can not become an act without the assent of the without the assent of the president. That is why he is an integral part of the parliament. ये इसके बारे में चीजें हैं। अब आपकी चीज आती है हाउ लोकसभा एंड आपका राज्यसभा। तो पार्लियामेंट में मैं आपको बताऊं आर्टिकल कौन से से डील करता है। Parliament deals with article 75 to 122, ठीक है, इस आर्टिकल से। तो उसके बाद फिर आता है आपका राज्यसभा। प्रेसिडेंट का मैंने आपको बता दिया। राज्यसभा देखिए आपका क्या है, राज्यसभा को हम काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी कहते हैं। ठीक है, राज्यसभा में क्या होता है, राज्यसभा देखिए आपका जो है परमानेंट बॉडी है, परमानेंट हाउस है। ये लोकसभा जैसे डिसॉल्व हो जाती है उस तरह से डिसॉल्व नहीं हो सकता, परमानेंट हाउस है। ठीक है, राज्यसभा की कंपोजिशन मैं अगर आपको बताऊं तो राज्यसभा की कंपोजिशन ये है, composition of Rajya Sabha, composition of Rajya Sabha की अगर मैं बात करूं, कंपोजिशन क्या है राज्यसभा की, तो देखिए प्रेजेंटली 245 जो है इसमें मेंबर्स हैं, 245 मेंबर्स हैं, जिसमें से आपके 229 जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं स्टेट्स को, स्टेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, एंड आपके 4 जो है वो यूनियन टेरिटरी को रिप्रेजेंट करते हैं, और जो बाकी बचे रेस्ट 12 जो है आपके वो किसको रिप्रेजेंट करेंगे, 12 आपके रिप्रेजेंट करेंगे, 12 नॉमिनेटेड बाय प्रेसिडेंट, 12 को जो है नॉमिनेट करेगा प्रेसिडेंट, नॉमिनेटेड बाय प्रेसिडेंट। ठीक है, इसी तरह से अभी अगर आपकी लोकसभा के बारे में बात की जाए, ठीक है, लोकसभा क्या है, लोकसभा आपका, लोकसभा क्या है आपका हाउस ऑफ पीपल भी इसको कहा जाता है। ठीक है, ये परमानेंट हाउस नहीं है, डिसॉल्व हो सकता है, 5 साल, फाइव ईयर से इसका टाइम पीरियड है, डिसॉल्व हो सकता है, प्रेसिडेंट इसको डिसॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अब लोकसभा का आपकी कंपोजिशन क्या है, लोकसभा में एट प्रेजेंट, एट प्रेजेंट अगर मैं बात करूं तो कितने मेंबर्स हैं आपके 545, जिसमें से 545 मेंबर्स हैं आपके, जिसमें से 530 आपके स्टेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, 2 एंग्लो इंडियन एंग्लो इंडियंस हैं, टू एंग्लो इंडियंस, ठीक है, और बाकी के जो बचे आपके, ठीक है, जो रेस्ट बचे आपके वो कौन है, वो आपके यूनियन टेरिटरीज रिप्रेजेंट करते हैं, यूनियन टेरिटरीज। तो यहाँ तक I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि पार्लियामेंट कंसिस्ट करता है थ्री पार्ट्स, जिसमें आते हैं आपके प्रेसिडेंट एंड then आपका Rajya Sabha and third one is आपका लोकसभा। प्रेसिडेंट मैंने आपको बता दिया इंटीग्रल पार्ट है, और क्यों है, किस वजह से है, ये भी मैंने आपको बताया कि कोई भी बिल जो है वो एक्ट नहीं बन सकता without the assent of the president. मतलब प्रेसिडेंट की उस पर एसेंट लगनी ही लगनी है, अदरवाइज वो बिल जो है वो बिल ही रहेगा, वो एक्ट नहीं बन सकता, ठीक है। सेकंड चीज आती है आपकी राज्यसभा के बारे में। कंपोजिशन मैंने बताई आपको, परमानेंट हाउस है, ठीक है, ये डिसॉल्व नहीं हो सकता। उसके बाद आपको बताया मैंने लोकसभा के बारे में, फाइव इयर्स टाइम पीरियड है and dissolve by the president, ठीक है। अब यहाँ पर हमें पढ़ना है ड्यूरेशन क्या होती है आपकी लोकसभा की एंड राज्यसभा की। तो देखिए ड्यूरेशन में अगर राज्यसभा की आपको बताऊं, राज्यसभा की ड्यूरेशन क्या है कि मैंने आपको बताया परमानेंट हाउस और you can say that continuing chamber है, ठीक है। इसमें जो है वन थर्ड जो मेंबर्स हैं वो रिटायर होते हैं every second year. One third of the members of the Rajya Sabha retire every second years and the seats filled up by the fresh elections. और जो ये सीट जो रिटायर होते हैं और जो सीट खाली होती है वो किस तरह से फिलअप की जाती है, फ्रेश इलेक्शन से। अब जो रिटायरिंग, जो रिटायर हो चुके मेंबर्स, ठीक है, वो इलेक्शन के लिए एलिजिबल होते हैं, री इलेक्शन के लिए एलिजिबल हो सकते हैं और you can say that re eligible होते हैं इलेक्शन के लिए, ठीक है। रिटायर मेंबर्स, कॉन्स्टिट्यूशन ने जो है फिक्स नहीं किया है जो राज्यसभा के मेंबर्स हैं उनका tenure. Constitution has not fixed the tenure of the members of the Rajya Sabha. अब बात आती है आपकी ड्यूरेशन लोकसभा की। तो लोकसभा में है कि फाइव इयर्स जो है, अ, यहाँ का आपका टाइम पीरियड रहता है from the date of inquiry after the general election, and president is authorised to dissolve the Lok Sabha at any time before the completion of five years, and ये चैलेंज नहीं हो सकता कोर्ट में, and can not challenge in any court, ठीक है। यहाँ तक आपने पढ़ा। अब इसके बाद जो है मेंबर्स जो हम पढ़ेंगे, मेंबर्स क्या है राज्यसभा और लोकसभा के। अगर राज्यसभा में मेंबर्स आ रहे हैं तो क्या है वो आपका सिटीज he should be citizen of India, citizen होने चाहिए इंडिया के मेंबर्स में अगर हम बात करें पार्लियामेंट के, ठीक है, सिटीजन होना चाहिए। और वो क्या कहते हैं आपके अगर राज्यसभा में आ रहे हैं तो थर्टी इयर्स से कम नहीं होनी चाहिए उनकी एज, एंड अगर आपके लोकसभा में आ रहे हैं तो ट्वेंटी फाइव ईयर्स से एज उनकी कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। Should not hold any office of profit, ये भी है इसमें, तो ये आप पढ़ेंगे। अब जो हमारा जो चैप्टर ये चल रहा है इलेक्शन के बारे, इस पार्लियामेंट के बारे में जो हम पढ़ रहे हैं, इसमें देखिए आपके इंपॉर्टेंट क्या बनता है। जिस तरह से मैंने आपको प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ाया था, तो वाइस प्रेसिडेंट तो चेयरमैन ऑफ राज्यसभा ही होता है, उसको आप पढ़ेंगे, ठीक है। उसमें से आप चैप्टर वो वाला रिवाइज करिएगा। इसके बाद जो आपके कुछ मोशंस हैं, ठीक है, जैसे एडजॉर्नमेंट मोशन।
और आपका साइन डाई मोशन, ये सब जो चीज़ें हैं, ठीक है, प्रोरोगेशन, सेशंस जो है, सिर्फ इसके बारे में हमें पढ़ना है। ज़्यादा इसमें कुछ ऐसा इतना नहीं आता क्योंकि चैप्टर जो है बहुत लेंदी दिया हुआ है, आपको कुछ कुछ चीज़ें पढ़नी है उसमें से जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसा नहीं आप पूरा चैप्टर लेके बैठ जाएं, चैप्टर लेंदी है बट उसमें से आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़नी है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वो आगे का जो हमारा चैप्टर है वो आगे हम कंटिन्यू करेंगे सेकंड पार्ट में, वो भी जल्दी आएगा। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।